Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2021 में। Science and Tech के current affairs के रिवीजन का ये हमारा 12वां लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम अगस्त महीने के Science and Tech के current affairs को रिवाइज करेंगे।
इस सेशन का फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल
Biotech-PRIDE के बारे में है। Union Ministry for Science and Technology ने अभी इसे रिलीज किया है। यहाँ पर प्राइड का फुल फॉर्म है promotion of research and innovation through data exchange. अब ये है क्या? ये एक्चुअली में कुछ गाइडलाइंस हैं। गाइडलाइंस का क्या मतलब है? देखिए, इंडिया में रिसर्च एंड डेवलपमेंट के बहुत बढ़िया ना होने का एक कारण ये भी है क्योंकि यहाँ पर जो भी रिसर्च का डेटा होता है वो पब्लिकली इजीली अवेलेबल नहीं होता, तो बाकी के रिसर्चर्स बड़ी मुश्किल से उसका फायदा उठा पाते हैं। इसके लिए लगातार अलग-अलग एरेना में काम चल रहा है। बायोटेक, Biotech-PRIDE जो है वो एक गाइडलाइन है जिसे डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी ने डेवलप किया है। इन गाइडलाइंस के मुताबिक वेल डिफाइंड फ्रेमवर्क तैयार किया है गया है जो कि गाइडिंग प्रिंसिपल की तरह वर्क करेंगे, जिसमें बायोलॉजिकल नॉलेज, इंफॉर्मेशन या डेटा जो कुछ भी अवेलेबल है वेरियस रिसर्चेस के थ्रू उसे बाकी लोगों के लिए अवेलेबल करवा दिया जाएगा। मतलब उनके शेयरिंग और एक्सचेंज के संबंध में बातें की गई हैं। इस इनिशिएटिव को इंप्लीमेंट किया जा रहा है इंडियन बायोलॉजिकल डेटा सेंटर के द्वारा। सिग्निफिकेंस ये है कि इंफॉर्मेशन का एक्सचेंज बढ़िया होगा तो ऑब्वियसली जो रिसर्च की क्वालिटी होगी वो बेहतर होगी और इनोवेशन भी बढ़िया जाएगा। बात करते हैं इंडियन बायोलॉजिकल डेटा सेंटर यानी कि आईबीडीसी के बारे में। ये फर्स्ट नेशनल रिपोजिटरी है लाइफ साइंस डेटा से रिलेटेड। यहां पर एक आर्कीव होगा लाइफ साइंस डेटा के बारे में। जितने भी पब्लिक फंडेड रिसर्चेस चल रही हैं उनका जो भी डेटा है वो यहां पर अवेलेबल होगा। बाकी के रिसर्चर्स को इससे मदद मिल जाएगी। जो डेटा सेंटर है इसे सपोर्ट कर रही है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अपने डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक के तहत। इसकी लोकेशन फरीदाबाद में है। हमारा next article North Eastern Space Application Centre के बारे में है। NESAC या नीसैक, ये अभी एक सैटेलाइट मैपिंग करने वाले हैं बॉर्डर एरियाज की, ताकि साइंटिफिकली डिमार्केट किया जा सके जो राज्यों के बीच की बाउंड्रीज हैं उनको। नीसैक जॉइंट इनिशिएटिव है डॉस और नेक का। डॉस का फुल फॉर्म है डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस और नेक का फुल फॉर्म है नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल। इसे ज्वाइंटली बनाया गया था 2005 में, शिलोंग में लोकेटेड है। उद्देश्य यही है कि पूरे रीजन को डेवलपमेंटल प्रोसेस में इंटीग्रेट करना है, जो भी टेक्नोलॉजिकल सपोर्ट रिक्वायर्ड है उसे प्रोवाइड करवाना है। नेक की बात करते हैं नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल की। ये एक स्टैच्यूटरी बॉडी है। North Eastern Council Act of 1971 को अमेंड किया गया था 2002 में और उसी के माध्यम से इसे बनाया गया था। जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं 8, वहां पर ये एक नोडल एजेंसी की तरह काम करता है वहां की इकोनॉमिक और सोशल डेवलपमेंट के लिए। वो 8 राज्य हैं अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम और त्रिपुरा। ध्यान दीजिएगा इसमें छठवें शेड्यूल के वो 4 राज्य भी शामिल हैं। मैं आपसे एक सवाल करता हूं, आप उसका जवाब मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। छठे शेड्यूल में कौन से 4 राज्य हैं जो इसका हिस्सा है, यहां पर बताया जा रहा है, बताइएगा आप। एक्स ऑफिशियो चेयरपर्सन होते हैं काउंसिल के होम मिनिस्टर और जो डोनर मिनिस्टर होते हैं वो वाइस चेयरमैन होते हैं। जो काउंसिल होती है उसमें आठों राज्यों के गवर्नर और चीफ मिनिस्टर्स हिस्सा होते हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल CERT-in के बारे में है।
CERT-in ने यह ट्रैक किया है कि 2021 में अकेले, अभी केवल 6 महीने बीते हैं, 6.07 लाख साइबर सिक्योरिटी इंसिडेंट्स हुए हैं, जिनमें से 12,000 केसेस में तो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस को हिट करने की कोशिश की गई है। अब ये CERT-in है क्या भला? फुल फॉर्म है computer emergency response team. Ministry of electronics and information tech का ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के तहत काम करता है। ऑब्जेक्टिव ये है कि इंडिया के साइबर स्पेस को सिक्योर रखा जाए किसी भी प्रकार के थ्रेट से, ब्रीच से, फिशिंग से। 2004 में इसे स्टैब्लिश किया गया था। ये साइबर सिक्योरिटी थ्रेट्स को हैंडल करने के लिए नोडल एजेंसी है जो हैकिंग और फिशिंग को काउंटर करते हैं, रोकते हैं। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी अमेंडमेंट एक्ट 2008 में इन्हें कई सारी एक्टिविटीज के लिए एक नेशनल एजेंसी भी डिक्लेयर किया गया है। हमारा next article gamma irradiation technology के बारे में है। देखिए, गामा रेज का इस्तेमाल समटाइम्स किया जाता है चीज़ों की सेल्फ लाइफ को बढ़ाने के लिए या उनके प्रिजर्वेशन के ऑब्जेक्टिव से। 26 गामा रेडिएशन प्लांट्स ऑपरेशनलाइज हैं जो वेरियस प्रोडक्ट को इरेडिएट कर रहे हैं। इसी बारे में ये आर्टिकल है। इसका इस्तेमाल फूड प्रिजर्वेशन और फूड आइटम्स की सेल्फ लाइफ को एक्सटेंड करने के लिए किया जाता है। एक प्री डिटरमाइंड रेडिएशन डोज दिया जाता है जो भी फूड आइटम्स हैं, इसमें सीरियल्स, पल्सेस, ग्रेन्स आ सकते हैं। इसका एक इस्तेमाल तो डिसइंफेक्टेंट के रूप में किया जाता है और माइक्रोबियल डिकंटेमिनेशन के लिए भी, यानी कि जो भी ड्राई स्पाइसेस वगैरह हैं वो हाइजीनिक हो जाएं, उसके लिए भी गामा रेडिएशन का इस्तेमाल किया जाता है। देखिए, food irradiation facility public private partnership mode में इस्तेमाल की जा रही है ताकि फसलों के कट जाने के बाद वो नुकसान ना हो और उन्हें हम सही समय पर अच्छी तरीके से मार्केट में पहुंचा सकें। सेल्फ लाइफ बढ़ जाएगी तो ज़्यादा समय मिलेगा मार्केट तक ले जाने के लिए। फूड सेफ्टी के उद्देश्य से भी फूड इरेडिएशन काफ़ी कारगर है। इससे हम प्रोडक्ट की सेल्फ लाइफ को बढ़ा सकते हैं, फूड बॉर्न इलनेस को कंट्रोल कर सकते हैं, जो स्प्राउटिंग या फल पकने लग जाते हैं उसे भी रोक सकते हैं, फूड को स्टरलाइज किया जा सकता है। इससे हम इंसेक्ट और इन्वेजिव पेस्ट को भी कंट्रोल कर सकते हैं। आर्टिकल मार्बर्ग वायरस के बारे में है। हाल ही में वेस्ट अफ्रीका में for the first time Marburg virus के केस को कंफर्म किया गया है। कहाँ कंफर्म किया गया है? गिनी में। अब ये गिनी है कहाँ, देख लीजिए। ये अफ्रीका का मैप है, ये अफ्रीका का वेस्टर्न पार्ट है यानी कि वेस्ट अफ्रीका। यहाँ पर आपको मिलेगा गिनी। कई और सारी कंट्रीज हैं वेस्ट अफ्रीका में, दो हज़ार Senegal, Gambia, Guinea Bissau, Sierra Leone, Liberia, Cote d'Ivoire, Ghana, Togo, Benin, कई सारे देश हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए जो मार्बर्ग वायरस है ये काफ़ी खतरनाक बीमारी होती है जिसमें रक्तस्रावी बुखार होता है यानी कि हेमोरेजिक फीवर, जिसमें स्किन में या फिर जो इंटरनल ऑर्गन है उसमें ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है। आप समझ सकते होंगे अगर ऐसी ब्लीडिंग हो रही है तो बीमारी जानलेवा होगी।
ये बिल्कुल उसी फैमिली से बिलोंग करता है जिस फैमिली से बिलोंग करता है इबोला वायरस डिसीज। इसका पहला केस 1967 में डिटेक्ट किया गया था। कहाँ? जर्मनी के फ्रैंकफर्ट और मार्बर्ग में। तो ये लोकेशन है मार्बर्ग जिसके ऊपर ये नाम दिया गया है। सर्बिया के बेलग्रेड में भी ये डिसीज डिटेक्ट की गई थी। सिम्टम्स की बात करें तो आपको fever, headache, fatigue, abdominal pain, gingival haemorrhage यानी मसूड़ों में जो रक्तस्राव होता है, इस प्रकार के सिम्टम्स देखने को मिलेंगे इस बीमारी में। ट्रांसमिशन, देखिए जो इनिशियल ट्रांसमिशन होता है वो तो फ्रूट बैट से होता है, मतलब जो चमगादड़ होता है उससे ये इंसानों में आ जाता है। क्या ये इंसानों से इंसानों में फैल सकता है? बिल्कुल फैल सकता है। अगर एक व्यक्ति का जो बॉडी फ्लूइड है वो किसी दूसरे व्यक्ति के कांटेक्ट में आ जाए, ऐसा व्यक्ति जिसको ये वायरस जिसको ये वायरस संक्रमित कर चुका है, तो सामने वाले व्यक्ति को भी बीमारी हो सकती है। सरफेस या मटीरियल टच से भी हो सकता है, अगर उसका फ्लूइड किसी सरफेस पे मटीरियल पे है और सामने वाले के कांटेक्ट में आ जाए तो हो जाएगी बीमारी। फर्टिलिटी रेट काफी हाई है। इन जनरल 50% फर्टिलिटी रेट होती है, मतलब जो व्यक्ति इससे संक्रमित है उनमें से 50% लोगों की मौत हो जाती है। फर्टिलिटी रेट को अलग-अलग समय में 24% से 88% तक डिटेक्ट किया गया है। डिपेंड करता है कि वायरस किस स्ट्रेन का है और कैसे इस पूरी बीमारी को मैनेज किया गया। खराब मैनेजमेंट होगा तो फर्टिलिटी रेट ऑब्वियसली ज़्यादा हो जाएगी। कैसे ट्रीट कर सकते हैं इसे? देखिए, कोई अप्रूव्ड वैक्सीन इसकी अभी तक नहीं है और ना ही कोई एंटीवायरल ट्रीटमेंट है। तो सही शब्दों में कहूँ तो इसका कोई इलाज नहीं है। जो अर्ली सपोर्टिव केयर होता है वही दिया जाता है। रिहाइड्रेशन किया जाएगा, जो सिम्टम्स दिख रहे हैं उसे ही ट्रीट करके पेशेंट को ठीक करने की कोशिश की जाती है। हमारा next article soft robots and actuators के बारे में है, या फिर एक्चुएटर्स कहा जा रहा है। देखिए, जब भी हम रोबोट्स की बात कर रहे हैं तो हमारे दिमाग में कुछ बहुत बड़ी-बड़ी मशीन्स आती हैं जो लोहे से बनी हो, एल्यूमिनियम से बनी हो, और वो एक सामान को उठा के दूसरी जगह पर रख रहे हों, बड़े हार्ड टास्क कर रहे हों। लेकिन रोबोट्स केवल वही तो नहीं होते। जैसे अगर आप मेडिकल फील्ड में जाएंगे तो हमें बहुत ही सॉफ्ट रोबोट्स की आवश्यकता होती है। ऐसे रोबोट्स जो सर्जन के हाथ जितने सॉफ्ट हों, ऐसे छोटे रोबोट्स को सॉफ्ट रोबोट कहा जाता है या एक्चुएटर्स। एक्चुएटर एक ऐसी डिवाइस होती है जो किसी मशीन को काम करने में मदद दे। अभी हाल ही में पोरस कार्बन नैनो पार्टिकल्स का इस्तेमाल किया गया जो वेस्ट अनियन पील्स होते हैं। आप प्याज को छीलने के बाद जो कचरा फेंक देते हैं उसमें से नैनो कार्बन पार्टिकल्स को निकाला गया और उसकी मदद से सॉफ्ट रोबोटिक एक्चुएटर्स तैयार किए गए। इसी वजह से यह मामला न्यूज में आया। सॉफ्ट रोबोट या फिर एक्चुएटर्स ये एक स्पेसिफिक सब फील्ड है रोबोटिक्स की, हार्ड रोबोटिक्स का एक दूसरा हिस्सा, जहां पे हम रोबोट्स को कंस्ट्रक्ट करते हैं कुछ ऐसे मटेरियल से जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स के बिल्कुल सिमिलर हों।
जो हैवी रोबोट्स होते हैं उनके विपरीत, जैसे हैवी रोबोट्स रिजिड मटेरियल से बनाए जाते हैं, लोहा, स्टील, एल्यूमिनियम, ये जो सॉफ्ट रोबोट्स होते हैं इनमें बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी होती है। ये आसानी से जिस भी एटमॉस्फेयर में है उसको अडॉप्ट कर लेते हैं और अपने काम को बढ़िया से पूरा करते हैं। ये सेफली ह्यूमंस की तरह काम करने में कैपेबल होते हैं। यही कारण है कि जो सॉफ्ट रोबोटिक्स का है इसका काफी मैसिव यूज किया जा रहा है मेडिसिन और मैन्युफैक्चरिंग के फील्ड में।
आर्टिकल मायोपिया के बारे में है। जो ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट होते हैं यानी कि आई स्पेशलिस्ट, उन्होंने अभी हाल ही में रिपोर्ट किया है मायोपिया के केसेस काफी तेजी से बढ़ रहे हैं। इनमें 25% का राइज देखने को मिला है और 100% प्रोग्रेशन। प्रोग्रेशन का यहाँ पे मतलब ये है दिन ब दिन सिचुएशन खराब होती चली जाती है मायोपिया में। ऐसा पेंडेमिक की जो सिचुएशन रही 2020 के दौरान उसमें ज्यादा देखने को मिला। इस दौरान ज्यादा देखने को क्यों मिला ये आपको समझ में आ जाएगा। मायोपिया का मतलब होता है नियर साइटेडनेस, यानी कि निकट दृष्टि दोष। आपको पता है, आपने बचपन में छोटी क्लासेस में भी पढ़ा होगा कि निकट दृष्टि दोष का मतलब यह है दूर की चीजों का अच्छे से ना दिखना। तो ये एक ऐसी कंडीशन है जहां पर आपको डिस्टेंस पर रखी हुई चीजें क्लियरली विजिबल नहीं होती। इसके लिए आपको सही चश्मे की आवश्यकता पड़ती है। ऐसा इसलिए होता है because जो आईबॉल्स होती हैं वो कंपैरेटिवली लंबी हो जाती हैं। इसकी वजह से जो फोकस हमारे रेटिना के सरफेस पे पड़ना चाहिए वो थोड़ा पहले ही पड़ जाता है। लाइक ये जो फोकस है वो यहाँ रेटिना के सरफेस पे आना था, लेकिन वो यहीं पे आके गिर गया, तो हमें चीजें अच्छे से क्लियर नहीं होंगी अगर वो दूर है तो। सिम्टम्स की बात करें तो देखने में प्रॉब्लम होती है, आई स्ट्रेन होता, आई स्ट्रेन होता है, हेडेक और फटीग भी होती है। कॉम्प्लिकेशंस बहुत ज्यादा बुरे भी हो सकते हैं, जैसे कि मोतियाबिंद, रेटिनल डिटैचमेंट, ग्लाकोमा। ये देखिए ग्रुप ऑफ आई कंडीशंस हैं जिसमें हमारी ऑप्टिक नर्व्स डैमेज हो जाती हैं। मायोपिक मैकुलोपैथी, ये डिसीज है जिसमें हमारे रेटिना का सेंट्रल पार्ट खराब हो जाता है। और मायोकिक, मायोपिक स्ट्रेबिस्मस फिक्सस, इसमें हमें सीधा देखने में प्रॉब्लम होती है। तो कई तरीके की बीमारियां हो सकती हैं मायोपिया की वजह से। कॉज देखिए, अगर हम देखें तो बच्चों में ये प्रॉब्लम देखने को मिल रही है क्योंकि मोबाइल फोन से उनका एक्सपोजर बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, वो उसका इस्तेमाल ज़्यादा कर रहे हैं, फिजिकल एक्टिविटीज़ में कमी आई है, सूरज की रोशनी उन्हें अच्छे से मिलती नहीं, वो दिन दिन भर कमरे के अंदर रह जाते हैं। आपने देखा होगा पहले बच्चे क्रिकेट, वॉलीबॉल और भी कई तरीके के खेल खेला करते थे, अब वो लगभग धीमे धीमे कम होने लगे हैं क्योंकि अब लोग मोबाइल में या फोन्स में ज़्यादा इंटरेस्ट लेते हैं। हर चार में से एक बच्चा मायोपिया से अफेक्ट हो रहा है। ऑनलाइन क्लासेस भी इसका एक बड़ा कारण है क्योंकि एज एवरेज अब बच्चा 8 से 10 घंटे लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप पे बिता रहा है। प्रिकॉशन ये हो सकता है कि कोशिश करें कि जो बच्चे हैं वो इन डिवाइसेस पे कम से कम समय बिताएं।
बैलेंस डाइट लें जिसमें कैरेट, ग्रीन, फिश और एग्स ये सब इस्तेमाल हो। योगा करें, म्यूजिक सुनें, उन्हें इंस्पायर किया जाए कि वो बाहर जाके खेलें, मतलब आउटडोर एक्टिविटीज को थोड़ा इंस्पायर किया जाए। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल जाइकोव डी वैक्सीन के बारे में है। जो इंडिया के ड्रग कंट्रोलर जनरल हैं, उन्होंने हाल ही में इमरजेंसी अप्रूवल दे दिया है जाइकोव डी को। ये इंडिया की पहली वैक्सीन होगी जो इंडिजिनसली बनाई जा रही है, जो एडल्ट्स के लिए तो है ही, इसके अतिरिक्त ये 12 साल से ऊपर के बच्चों के लिए भी इस्तेमाल की जा सकेगी। ये दुनिया की पहली ऐसी वैक्सीन है जो डीएनए बेस्ड है। डीएनए बेस्ड होने का मतलब यह है कि इसमें जो डीएनए होता है वैक्सीन में, वो जो एंटीजन है पैथोजन का, उसके कोड्स को कॉपी कर लेता है हिट करने के लिए। जो जाइकोव कैडिला ग्रुप है उन्होंने इसे डेवलप किया है। यहां पर उन्होंने पार्टनरशिप करी थी डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक के साथ। मिशन कोविड सुरक्षा, इसी मिशन के तहत इसे डेवलप किया गया है। देखिए, ये एक इंट्राडर्मल वैक्सीन है। इसका मतलब ये है कि इसे आपको आपके नर्व्स में या फिर स्किन के बहुत नीचे नहीं लगाया जाएगा। स्किन की देखिए तीन लेयर्स होती हैं, उनमें जो दूसरी वाली लेयर होती है इसे डर्मिस कहा जाता है। ये जो इंजेक्शन है ये डर्मिस में लगाया जाएगा, इसीलिए इसे इंट्राडर्मल वैक्सीन कहा जा रहा है। वैक्सीन को ह्यूमंस में एडमिनिस्टर किया जा रहा है, इंक्लूडिंग बच्चे और एडल्ट, बच्चे 12 साल से अधिक उम्र के। कोविड नाइन्टीन की बाकी वैक्सीन से अलग, जिसमें दो डोजेस रिक्वायर्ड हैं, इसमें संभावना यह है कि तीन डोजेस लेने होंगे और हर डोज के बीच में 28 दिनों का गैप होगा। जो वैक्सीन का डेवलपमेंट है उसे सपोर्ट किया गया है कोविड नाइन्टीन रिसर्च कंसोर्टिया के द्वारा national biopharma mission for pre clinical studies के माध्यम से। हमारा next article Q SIM tool kit के बारे में है। Union ministry for electronics and information tech ने लॉन्च किया है कंट्री का पहला quantum computer simulator tool kit. Tool kit actually में रिसोर्सेज का कलेक्शन होता है जिसके बेसिस पे आप डिसाइड करते हैं कि करना क्या है। It is a kind of plan of action. तो यहां पर जो टूल किट होगा वो क्वांटम कंप्यूटिंग के फील्ड में kind of plan of action है, जो क्वांटम कंप्यूटिंग के फील्ड को सिमुलेट करेगा कि हम इस फील्ड में और बढ़िया काम कर सकें। ये इंडिजीनियसली डेवलप्ड टूल किट है और अपने टाइप का पहला टूल किट है। जैसे क्वांटम कंप्यूटिंग काफी एडवांस फील्ड है कंप्यूटिंग का। क्वांटम कंप्यूटिंग का जो फील्ड है इसमें जो सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं, हम मैथमेटिकल डिस्क्रिप्शंस के माध्यम से उनको स्टडी करते हैं और उनको कंप्यूटिंग के फील्ड में जब इस्तेमाल किया जाता है तो उसे आप क्वांटम कंप्यूटिंग बोल सकते हैं। यहां पर देखिए, ये जो पूरा टूल किट वाला प्लान है ये आउटकम है एक प्रोजेक्ट का। उस प्रोजेक्ट का नाम है design and development of quantum computer tool kit simulator work bench and capacity building. ये इस प्रोजेक्ट का नाम है और इसी प्रोजेक्ट के आउटकम के तौर पे क्यूसिम टूल किट आया। उद्देश्य बिल्कुल साफ है, इंडिया में हमें जो क्वांटम कंप्यूटिंग है उस संबंध में जो रिसर्च है, जो प्रैक्टिकल प्रोग्रामिंग है, उसे बढ़ावा देना है। इसे, इस पूरे प्रोजेक्ट को कंबाइंड तरीके से एग्जीक्यूट किया जा रहा था आईआईएससी बैंगलोर, आईआईटी रुड़की और सीडैक यानी कि centre for development of advance computing के द्वारा। क्यूसिम एक प्लेटफॉर्म की तरह वर्क करेगा जहां पे प्रोग्रामिंग यानी कि क्वांटम कोड, इसके अलावा डिजाइनिंग वगैरह जो रियल क्वांटम हार्डवेयर्स हैं उनको प्रमोट किया जाएगा। ये रिसर्चर्स और स्टूडेंट्स को इनेबल करेगा कि वो क्वांटम कंप्यूटिंग के फील्ड में बढ़िया रिसर्च करें और कॉस्ट इफेक्टिव मैनर में।
हमारा अगला आर्टिकल है जाइकोव डी के बारे में। रिसेंटली जाइडस कैडिला नाम की एक फार्मास्यूटिकल कंपनी ने drug controller general of India को अप्रोच किया है रिस्ट्रिक्टेड इमरजेंसी अप्रूवल के लिए जाइकोव डी के। ये एक कोविड वैक्सीन है। अब आप कहेंगे सर कोविड वैक्सीन तो है, हमने लगवा भी ली, कोविशील्ड है, कोवैक्सीन है, स्पुतनिक भी है और भी तमाम वैक्सीन आ रही हैं, इसमें ऐसा क्या खास है और इसके लिए रिस्ट्रिक्टेड इमरजेंसी अप्रूवल देने की क्या ज़रूरत है? तो खासियत इसमें यह है कि ये पहली डीएनए बेस्ड वैक्सीन होने वाली है, प्लाज्मिड डीएनए वैक्सीन ये पहली है। अगर इसको अप्रूवल मिल जाता है तो दुनिया में ये पहली होने वाली है। अब डीएनए और आरएनए दोनों के बारे में आप जानते हैं, ये न्यूक्लिक एसिड्स होते हैं। इससे बनाई जा रही वैक्सीन, तो इसके बारे में पढ़ना ज़रूरी हो जाता है कि इससे वैक्सीन किस तरीके से बनाई जा रही है। जनरली क्या होता है, वैक्सीन में वीक जो एंटीजन्स होते हैं, चाहे वो वायरस हो या बैक्टीरिया हो, उनको आपकी बॉडी में इंजेक्ट कर दिया जाता है और उनसे लड़ते हुए आपका जो सिस्टम है प्रिवेंशन का वो अपना काम करता है, एंटीबॉडीज़ को बनाता है। लेकिन जब डीएनए बेस्ड या फिर न्यूक्लिक एसिड बेस्ड वैक्सीन्स बनाई जाती हैं, इनमें आपके जेनेटिक मटेरियल को, जो वायरस का जेनेटिक मटेरियल है, उसके अंदर इम्यून रिस्पॉन्स को स्टिमुलेट करने का प्रयास किया जाता है। और जब इम्यून रिस्पॉन्स को स्टिमुलेट कर लिया जाता है, जिससे एंटीबॉडीज प्रोड्यूस होने लगे, वो इंजेक्ट कर दिया जाता है बॉडी। तो इससे अगर रियल टाइम में वायरस आपकी बॉडी में एंटर करेगा तो ज़्यादा इफेक्टिव होगा ये डीएनए या न्यूक्लिक एसिड बेस्ड वैक्सीन्स। बार बार अगर हम न्यूक्लिक एसिड बोल रहे हैं तो क्या सिर्फ डीएनए से ही वैक्सीन बन सकती है? तो ऐसा नहीं है, आरएनए से भी वैक्सीन बन सकती है। डिपेंड करता है कि हम कौन से न्यूक्लिक एसिड को यूज़ कर रहे हैं based on the vaccine required. DNA और आरएनए का मेन काम यह है कि जो सेल्स हैं उनको इंस्ट्रक्ट इंस्ट्रक्ट करना, उनको ऑर्डर देना कि आपको इस प्रकार के प्रोटीन्स बनाने हैं। डीएनए क्या करेगा, पहले डीएनए टर्न करेगा अपने आप को मैसेंजर आरएनए या एमआरएनए में। इसके बाद क्या होने वाला है, ये जो एमआरएनए है ये ब्लूप्रिंट देने वाला है स्पेसिफिक प्रोटीन्स बनाने के लिए, एक रास्ता तैयार कर देगा ये एमआरएनए। एमआरएनए सेल्स को बताता है, सेल्स को सिखाता है कि आपको प्रोटीन्स बनाने किस तरीके के, और उसके बेसिस पे आप एक इम्यून रिस्पॉन्स को ट्रिगर करते हैं ह्यूमन बॉडी पे। तो डीएनए डीएनए से बनने वाला है एमआरएनए और उससे एक ब्लूप्रिंट बनेगा और ब्लूप्रिंट के बेसिस पे प्रोटीन्स बनाए जाएंगे जो कि इम्यून रिस्पॉन्स को ट्रिगर करते हैं ह्यूमन बॉडी में। अब ये डीएनए वैक्सीन किस तरीके से काम करती है इसके बारे में समझते हैं। डीएनए जो है, एक वायरस या बैक्टीरिया का डीएनए ले लिया जाएगा और उसके अंदर डीएनए एनकोडेड जो रहेगा वो इंजेक्ट कर दिया जाता है बैक्टीरियल प्लाज्मिड में। ये बैक्टीरियल प्लाज्मिड कुछ नहीं है, प्लाज्मिड आप समझिए डीएनए मॉलिक्यूल्स का एक छोटा सर्कुलर सा एक मॉलिक्यूल होता है जिसको आप प्लाज्मिड कहते हैं।
उसके अंदर ही ये एनकोडेड डीएनए डाल दिया जाएगा। इसके बाद क्या करेंगे, इस डीएनए प्लाज्मिड को उठाकर बॉडी में इंजेक्ट कर दिया जाएगा, ह्यूमन बॉडी में हमारे मसल में इंजेक्ट कर दिया जाएगा। जैसे ही आपके मसल में इसको इंजेक्ट कर दिया जाएगा, उसके बाद इलेक्ट्रोपोरेशन होगा। इलेक्ट्रोपोरेशन एक ऐसी टेक्नोलॉजी होती है जिससे थोड़ा सा पल्स ऑफ इलेक्ट्रिक करंट दिया जाता है बॉडी में और एक टेम्पररी पोर बनाया जाता है पेशेंट की जो सेल मेम्ब्रेन है उसके अंदर। तो पहले डीएनए प्लाज्मिड का इंजेक्शन लगाया जाएगा और उसके बाद इलेक्ट्रोपोरेशन करा जाएगा, जिससे वो जो आपकी डीएनए प्लाज्मिड है वो आपकी बॉडी के अंदर पहुंच जाएगा और फिर उसके हिसाब से इम्यून रिस्पॉन्स बनना शुरू हो जाएगा। तो ये डीएनए बेस्ड वैक्सीन के बारे में हमने समझा।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.